नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। बवासीर, जिसे हम पाइल्स कहते हैं, बहुत ही कॉमन और आम समस्या आजकल होती जा रही है। जो गुदा और मलाशय की जो नसें होती हैं उसमें सूजन आ जाती है, यानी कि एनस और रेक्टम की जो वेंस होती है ना, उनकी नसों में जो है स्वेलिंग आ जाती है, वह फूल जाती है और इसकी वजह से क्या होता है कि आपको तकलीफ़ होने लगती है। दो प्रकार के बवासीर होते हैं, एक होता है इंटरनल हीमोराइड्स और दूसरा होता है एक्सटर्नल ह्यूमराइड्स, यानी कि जो अंदर की जगह पर होता है उसे हम कहेंगे अंदरूनी बवासीर, और जो बाहरी की साइड होता है, मतलब बाहर की तरफ जो होता है वो होता है बाहरी बवासीर। उसको जो है हम हाथ से भी फील कर सकते हैं जो बाहरी बवासीर आपका होता है। अब देखिए दोस्तों, इसमें बहुत ही ज़्यादा जो है तकलीफ़ पेशेंट को होने लगती है। मल त्याग करने में बहुत ही दर्द होता है, जलन होने लगती है और कभी-कभी खून भी निकलने लगता है, जो डरा देता है मरीज को। अब ये होता क्यों है, इसका मुख्य कारण जो होता है वो होता है कब्ज़, यानी कि कॉन्स्टिपेशन। अगर आपका पेट साफ नहीं होता है या लंबे समय से आपको कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है तो उन पेशेंटों को सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं बवासीर होने के। और ये दोस्तों काफ़ी दिनों तक अगर ये समस्या होती है तो ऐसा आपको हो सकता है बवासीर, अगर कब्ज़ की समस्या होती है तो। अब देखिए, लेटरिन की जगह पर क्या होता है कि प्रेशर बनता है और जिसकी वजह से आपको बवासीर हो सकता है, या फिर लंबे समय तक बैठने का अगर आपका काम है तो इससे भी तकलीफ़ बढ़ सकती है। आपका खान पान अगर गलत है या फिर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस या तनाव आपको है तो इसके कारण भी ये तकलीफ़ बढ़ जाती है। और याद रखिए, जब बवासीर की तकलीफ़ हो जाती है तो ऐसे में खान पान बहुत ही मायने रखता है और कुछ खाद्य पदार्थ जो होते हैं आपकी तबीयत को ठीक भी कर सकते हैं, यानी कि बवासीर की समस्या को ठीक कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी खाद्य पदार्थ हैं जिन्हें अगर आप कम नहीं किया तो आपकी तकलीफ़ और बढ़ सकती है, खून आने का जो प्रमाण है वो भी बढ़ सकता है, बवासीर के मस्से भी बढ़ सकते हैं और आपको ऑपरेशन तक भी पहुंचा सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में कुछ ऐसे खाद्य पदार्थों के बारे में बताऊंगा जिन्हें बवासीर के दौरान या अगर आपको तकलीफ़ है तो आप इन खाद्य पदार्थ को नहीं खाना। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करें हम फटाफट से जो है ये वीडियो शुरू करते हैं और कौन-कौन से खाद्य पदार्थ हैं जो कि आपको नहीं खाना है, जिसमें कि नंबर एक के बारे में हम बात करें तो पैक्ड प्रोसेस फूड, यानी कि जो पैक करे हुए फूड रहते हैं वो आपको नहीं लेना है। जैसे कि चिप्स है, कुकीज़ है, केक है, ये जो पैक किए हुए स्नैक्स होते हैं इनके अंदर सॉल्ट होता है, यानी कि नमक, शुगर और सैचुरेटेड फैट्स की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा होती है और जिसकी वजह से आपका डाइजेशन बिगड़ सकता है, कब्ज़ की समस्या हो सकती है और इसमें फाइबर्स की मात्रा कम होने की वजह से भी आपका डाइजेशन डिस्टर्ब हो सकता है, धीमा हो सकता है। और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मल पास करने में आपको कठिनाई हो सकती है, तकलीफ़ बढ़ सकती है, इसलिए इसको आपको अवॉइड करना चाहिए। अब दूसरे उसके बारे में बात करें तो वो होता है फास्ट फूड।
बर्गर, पिज़्ज़ा, फ्राइड चिकन ऐसे जो फास्ट फ़ूड होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा प्रमाण में कैलोरीज होती हैं और फैट भी इसमें ज़्यादा होता है, जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पर बहुत ही ज़्यादा बुरा असर डालते हैं। और बवासीर की जो तकलीफ़ है उसे शुरू भी कर सकते हैं और अगर आपको तकलीफ़ है तो उसे बढ़ाने का काम भी कर सकते हैं। याद रखिए, फास्ट फ़ूड जो है उसमें न्यूट्रिशन बहुत ही कम होता है, ना के बराबर होता है, लेकिन आपके कब्ज़ को ही बढ़ा सकता है और कब्ज़ बढ़ा सकता है बवासीर की तकलीफ़ को। और देखिए नंबर तीन के बारे में बात करें तो फ्रोज़न फूड। जी हाँ, फ्रोज़न फूड जैसे हम माइक्रोवेबल मिल भी कहते हैं, इसमें प्रिजर्वेटिव्स की मात्रा जो बहुत ही ज़्यादा होती है और साथ में इसमें सोडियम की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है। ये खाद्य पदार्थ क्या करता है, आपके शरीर में पानी की कमी निर्माण कर देते हैं, डिहाइड्रेशन जैसी कंडीशन निर्माण कर देते हैं, जिससे कब्ज़ की समस्या बढ़ जाती है और बवासीर की तकलीफ़ शुरू हो सकती है या फिर बढ़ सकती है। अब नंबर चार पर है चटनी और सॉस। कुछ लोगों को सॉस लेना बहुत पसंद होता है, जैसे टोमेटो सॉस है, हॉट सॉस है, चाइनीज़ सॉस है। इसमें क्या होता है, ज़्यादा प्रमाण में सोडियम होता है, स्पाइसेस भी, मसाले भी बहुत ज़्यादा इसमें होते हैं। ये सारी चीज़ें जो है आपके इंटेस्टाइन के इरिटेशन को भी बढ़ाती हैं, लेटरिन की जगह पर भी इरिटेशन बढ़ जाता है, जलन की तकलीफ़ जो है बढ़ जाती है और बवासीर की समस्या और भी ज़्यादा आपकी बढ़ सकती है, इसलिए इसका भी उपयोग आपको कम से कम करना चाहिए। नंबर पाँच पर है अचार और बोलें तो पिकल्स। जी हाँ, अचार और पिकल्स में भी हम देखते हैं बहुत ज़्यादा नमक डाला हुआ होता है, इसके अंदर मसाले भी बहुत ज़्यादा होते हैं। ये मसाले और नमक आपके शरीर में पानी की कमी निर्माण कर सकते हैं और गुदा क्षेत्र में जलन बढ़ा सकते हैं, शुरू कर सकते हैं, इसलिए इसका भी उपयोग आपको कम से कम करना चाहिए। नंबर छः पर है कोका और चॉकलेट ड्रिंक्स। किसी भी प्रकार के जो हम कोल्ड ड्रिंक्स लेते हैं या फिर कैफीन वाले ड्रिंक्स जो हम लेते हैं, वो आपकी कब्ज़ की समस्या को बढ़ा सकते हैं। आपके इंटेस्टाइन मोटिलिटी को, यानी कि आपके आंतड़ियों की जो गति है उसको भी धीमा कर देते हैं और बवासीर की समस्या को बढ़ा सकते हैं, इसलिए इनसे भी आपको परहेज करना चाहिए। नंबर सात पर है मैदे से बने हुए पदार्थ हैं। जी हाँ दोस्तों, मैदे से बने हुए जो चीज़ें बनी रहती हैं, जैसे कि नान है, पराठा है, बिस्किट है, इनके अंदर फाइबर की मात्रा बहुत ही ज़्यादा कम होती है और इन खाद्य पदार्थों का सेवन भी अगर आप ज़्यादा करते हैं तो आपका जो मल है वो हार्ड हो जाएगा, सख्त हो जाएगा और जब सख्त मल पास होने लगता है तो उस वजह से आपको कब्ज़ होगा और कब्ज़ होगा तो बवासीर होंगे और बवासीर के कारण जो नसें आपकी जो फूल गई हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ होगी, उनमें प्रेशर पड़ेगा। अब दोस्तों देखिए, इससे बवासीर की तकलीफ़ तो बढ़ती है, लेकिन फिसर जैसी तकलीफ़ भी हो सकती है आपको। अब अगले हम आइटम के बारे में बात करें, वो होता है नमक। नमक का अधिक सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। बहुत ज़्यादा नमक खाने की, सॉल्ट ज़्यादा खाने की अगर आपको आदत है तो इसे भी आपको थोड़ा कम करना चाहिए, क्योंकि ये कब्ज़ का कारण बन सकती है। अब हम अगले पदार्थ के बारे में बात करें तो वो होता है कैफ़ीन, या बोलें तो जैसे कि चाय, कॉफ़ी।
या सॉफ्ट ड्रिंक्स, इन सभी चीज़ों को आपको कम करना चाहिए क्योंकि ये डायूरेटिक की तरह काम करते हैं, यानी कि आपके शरीर से पानी को निकाल देते हैं, कब्ज़ को बढ़ा देते हैं, तकलीफ़ को बढ़ा देते हैं। अब हम अगले पॉइंट पे आए तो वो होती है दोस्तों शराब, अल्कोहल। अगर आप ड्रिंक बहुत ज़्यादा करते हैं तो याद रखिए अल्कोहल जो है वो डिहाइड्रेट आपको कर सकता है, पाचन तंत्र के ऊपर भी इसका इफेक्ट पड़ता है और आपको कॉन्स्टिपेशन की तकलीफ़ इससे शुरू हो सकती है या फिर आपकी तकलीफ़ बढ़ सकती है और बवासीर की समस्या भी इससे बढ़ सकती है और इसलिए आपको शराब से आपको बिल्कुल परहेज़ करना चाहिए। अब हम अगले पॉइंट के बारे में बात करें तो मसालेदार वाला खाना। तो आज की डेट में देखिए मसालेदार वाला खाना बहुत ही लोग को आजकल पसंद आता है और आदत लग चुकी है। जैसे मिर्ची है, काली मिर्च है या फिर गर्म मसाले हैं, ये सब आपके डाइजेशन को डिस्टर्ब करते ही हैं और एसिडिटी को भी बढ़ा देते हैं और आपके इंटेस्टाइन में आंत में जलन पैदा करते हैं। लेटरिन की जगह पर भी जलन होने लगती है और गुदा की जो आंतरिक दीवारें होती है ना, वहाँ पर भी जलन होने लगती है जो और जिसकी वजह से आपको तकलीफ़ है तो और भी ज़्यादा तकलीफ़ होने लगेगी। तो इसलिए आपको इसको अवॉइड करना है, परहेज़ करना है। अब अगले पॉइंट के बारे में बात करें तो तला हुआ खाना, जैसे कि भाई तली हुई चीज़ों के बारे में बात करें तो समोसा है, कचौड़ी है, फ्रेंच फ्राइज़ है, पकोड़े हैं, ये सब आपके पाचन के लिए बहुत ही ख़राब चीज़ें होती हैं। डाइजेशन में ये कठिन होता है, डाइजेस्ट नहीं होता सही से, और पाचन अगर कठिन हो जाए तो एसिडिटी भी बढ़ेगी और डाइजेशन भी स्लो होगा और कब्ज़ की समस्या भी बढ़ जाएगी और मल कठोर होगा, पाइल्स की तकलीफ़ इससे भी शुरू हो सकती है या फिर बढ़ सकती है। तो याद रखिए इन सभी खाद्य पदार्थों की तरफ आपको ध्यान देना चाहिए। इसका मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इनको पूरी तरीके से छोड़ दें, लेकिन इन्हें कंट्रोल ज़रूर करना चाहिए और इसकी जगह पर आपको कुछ खान पान में पॉजिटिव बदलाव करने होंगे। फाइबर युक्त भोजन आपको ज़्यादा ज़्यादा लेना चाहिए, भरपूर पानी पीजिए। तो दोस्तों अगर आपको बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ है तो आप एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि अगर तकलीफ़ ज़्यादा है तो आपको मेडिसिन वगैरह तो लेनी ही पड़ेगी इसके साथ साथ। तो दोस्तों वीडियो खत्म होता है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और इस टाइप से वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप देखते रहिए और बने रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4care.